नमस्कार दोस्तों, <clears throat> जय जय राजस्थान। राजस्थान के प्रमुख साहित्यकार के बारे में महत्वपूर्ण जो मुख्य साहित्यकार है उनके बारे में हम लोग चर्चा कर रहे हैं। पिछले दो वीडियो में हमने राजस्थान के प्रमुख साहित्यकारों पे चर्चा की है। आज राजस्थान के मुख्य जो अन्य साहित्यकार हैं उन चर्चा करेंगे। सबसे पहले साहित्यकार जो आप लोग देख रहे हो, ये जो तस्वीर है ये एक राजस्थान के मारवाड़ अंचल के एक ऐसे साहित्यकार की है जो मारवाड़ नहीं समुच्चय राजस्थान की इतिहास लेखन का कार्य जिन्होंने किया, लेकिन इनके जीवन का अंतिम समय जो है वो बड़ा दर्दनाक रहा। तो आज सबसे पहले इन पे चर्चा करेंगे। ये जो तस्वीर आप लोग देख रहे हो ये है मुनोत नैणसी, मुनोत नैणसी। मुनोत नैणसी बहुत महत्वपूर्ण नाम है। राजस्थान के साहित्यकारों में बहुत ही ज़्यादा इनका अतुलनीय योगदान रहा था। इनकी जो रचनाएं हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। मुनोत नैणसी का थोड़ा सा सामान्य परिचय हम लोगों को ध्यान रखना है। मुनोत नैणसी मारवाड़ के साहित्यकार थे। तत्कालीन जो जोधपुर रियासत थी यहाँ के ये साहित्यकार थे। और यहाँ से पहली चीज जो पूछी जाती है वो पूछी जाती है, मुनोत नैणसी जो है ये किन के दरबारी विद्वान थे, किन के आश्रित साहित्यकार थे। तो उस समय जो तत्कालीन जोधपुर के शासक थे उनका नाम है जसवंत सिंह प्रथम। जसवंत सिंह प्रथम। आप लोगों ने देखा होगा जसवंत सिंह प्रथम जो है ये मारवाड़ के इतिहास में बहुत शक्तिशाली राजा हुए, बड़े लोकप्रिय शासक हुए। लेकिन ये <clears throat> जसवंत सिंह प्रथम की जो सबसे बड़ी भूल थी वो यही थी कि इन्होंने अपने सबसे विश्वसनीय, अपने अजीज मित्र और सलाहकार, दीवान, साहित्यकार, जितने सर्वगुण संपन्न व्यक्तित्व थे मुनोत नैणसी, उन पर इन्होंने अंतिम समय में मुनोत नैणसी पर यह गबन का आरोप लगाते, जिसकी वजह से ये साहित्यकार आत्महत्या कर लेता है। जसवंत सिंह प्रथम जो थे इनके दरबारी साहित्यकार थे और साहित्यकार के साथ साथ सलाहकार और दीवान भी थे। जसवंत सिंह के दरबारी साहित्यकार, ये इनके दीवान भी थे।
ये इनके सलाहकार भी थे, ये हमेशा इनके साथ में रहते थे, बड़े अजीज मित्र थे। जैसे हमने पृथ्वीराज चौहान और चंद्रप्रदाई के बारे में सुना, वैसे ही नैणसी और जसवंत सिंह ये एक दूसरे के अजीज मित्र थे। लेकिन किसी बात को लेकर के न जाने क्या हुआ और ये इन पर विश्वासघात का आरोप लगा देते, गबन का आरोप लगा देते, जिसकी वजह से ये व्यथित होकर के आत्महत्या कर लेते हैं अपने भाई के साथ में। ठीक है, तो आज उन्हीं के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। मुणोत नैणसी की साहित्यिक जो उपलब्धि है, इनकी जो रचनाएं हैं वो कौन-कौन सी है और उन रचनाओं से हमें क्या महत्वपूर्ण जानकारियां मिलती है, सब लोग जानते हो आप। और हर बार एग्जाम में ये पूछा जाता है। इनकी दो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं और दोनों शायद किसी एग्जाम की अगर हम बात करें तो ऐसा कोई एग्जाम नहीं होगा जिसमें दोनों ग्रंथ नहीं पूछे गए, दोनों रचनाएं नहीं पूछी गई। इनकी जो दोनों रचनाएं हैं उन पर हम चर्चा करेंगे। मुणोत नैणसी, ये <clears throat> Nainsi इनका नाम था और ये मुहणोत इनकी जाति थी। जोधपुर क्षेत्र में ये जाति है, आजकल इनको मेहता कहते हैं, मेहता, मेहता, मुहता, ये प्राचीन काल में मुहणोत कहलाते थे। और मारवाड़ राजघराने में जोधपुर के जो शासक थे उनका इस मुहणोत परिवार पर विशेष स्नेह था, विशेष आशीर्वाद था। तो परंपरा थी इनके परिवार में भी। और <clears throat> मुहणोत नैणसी के पिता भी राजघराने में एक बहुत महत्वपूर्ण सम्मान प्राप्त व्यक्तित्व थे और ये मुहणोत नैणसी भी जसवंत सिंह के दरबारी साहित्यकार और इनके दीवान और सलाहकार थे। इनकी रचनाओं की अगर हम बात करें तो नैणसी की प्रमुख रचनाओं में सबसे पहली जो रचना है वो है नैणसीरी ख्यात। नैणसीरी ख्यात जो सबसे महत्वपूर्ण है, बहुत महत्वपूर्ण ग्रंथ है। राजस्थान नहीं, पूरे <clears throat> उस समय के तत्कालीन जितने भी शासक थे उन शासकों की भी इनमें जानकारी मिलती है। विशेषतः मारवाड़ रियासत का एक महत्वपूर्ण और ऑथेंटिक ग्रंथ है, इससे बहुत सारी जानकारियां हमें मिलती है। नैणसीरी ख्यात जो है, इस नैणसीरी ख्यात के बारे में ये कहा गया है कि इसमें संपूर्ण राजस्थान का इतिहास लेखन का कार्य इन्होंने किया था, राजस्थान का इतिहास इन्होंने लिखा था। यहां आप लोगों ने एक शब्द सुना है ख्यात। राजस्थान में साहित्य का एक प्रकार होता है ख्यात। रासो जैसे हमने पढ़ा, वैसे ही ख्यात, वात, ये rajasthani sahitya के प्रकार होते हैं। ख्यात का मतलब होता है प्रसिद्धि। किसी राजवंश की प्रसिद्धि पर जो महाकाव्य लिखा जाता था राजस्थानी साहित्य में, उसको ख्यात कहा जाता था। तो नैणसीरी ख्यात जो है, जितनी भी प्राचीनतम ख्यातें हैं इनमें सबसे प्राचीनतम ख्यात है, राजस्थान की सबसे प्राचीनतम ख्यात।
प्राचीनतम ख्यात। आप लोगों को पता होगा कर्नल जेम्स टोड ने जो अपने राजस्थान का इतिहास लिखा, तो इतिहास में इन्होंने ख्यातों का सहारा लिया था अधिकतर। इन ख्यातों में बड़ी जानकारियां होती है, पूरे राजाओं की सारी जानकारियां होती है, बहुत सारे शासकों का पूरा विवरण होता है, यहाँ तक कि पूरे के पूरे राजवंश की संपूर्ण विस्तृत जानकारियां इन ख्यातों में होती है। इसलिए इतिहास को जानने का बहुत महत्वपूर्ण सोर्स है ये। इसलिए एग्जाम में बार बार पूछा जाता है, इसलिए ये बार बार हर एग्जाम में कॉमन क्वेश्चन के रूप में आता है कि नैणसीरी ख्यात जो है किसके द्वारा लिखी गई, या ऐसे पूछ लिया जाता है कि राजस्थान की सबसे प्राचीनतम ख्यात कौन सी है। तो आप लोगों को ध्यान रखना है मुणोत नैणसीरी ख्यात या नैणसीरी ख्यात अपने राजस्थान की सबसे प्राचीनतम ख्यात है। ख्यातें अधिकतर मारवाड़ क्षेत्र में लिखी गई थी। वैसे ख्यात लेखन का कार्य जो था वो चारण साहित्यकारों का था, इसलिए अधिकतर ख्यातों में डिंगल शैली का प्रयोग हुआ था। ठीक है, ये चारण साहित्यकार नहीं थे, फिर भी इन्होंने इस ख्यात में डिंगल शैली का प्रयोग किया था। तो नैणसीरी ख्यात जो है वो कौन सी शैली में लिखी गई है? ये ख्यात डिंगल शैली में। अब डिंगल और पिंगल जहां जहां शब्द आते हैं तो आप लोगों को बार बार बताने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए। हम पहले के वीडियो में ये चर्चा कर चुके हैं। राजस्थानी साहित्य लेखन की दो शैलियां हैं, एक डिंगल है और दूसरी पिंगल है। आप लोगों को पता होना चाहिए ये डिंगल पश्चिमी राजस्थान में वीर रस की चारण साहित्यकारों की मुख्य शैली थी। इसमें वीरता के छंदों का प्रयोग होता था। डिंगल जैसे बोली जाती है वैसे ही लिखी जाती है। ठीक है, और पिंगल जो है ये पूर्वी राजस्थान में भक्ति रस से संबंधित rajasthani sahitya की शैली रही थी। तो नैणसीरी ख्यात जो है ये डिंगल शैली की है, सबसे प्राचीनतम ख्यात है। वैसे जोधपुर के शासकों का इतिहास मिलता है, मारवाड़ के राठौड़ों का इतिहास मिलता है इस ग्रंथ में। लेकिन मारवाड़ के अलावा उस समय के तत्कालीन राजपुताने का पूरा विवरण भी इस ख्यात से हमें मिलता है। बहुत ऑथेंटिक ग्रंथ है, इसलिए आप लोगों को ध्यान रखना है। सबसे पहली रचना जो है वो नैणसीरी ख्यात है, है ना। बहुत सारी जानकारियां ऐसी है जो हमें केवल और केवल नैणसीरी ख्यात में मिलती है। जैसे आप लोग पढ़ते हो, अलाउद्दीन खिलजी ने जब 1311 में जालोर पर आक्रमण किया था तो उस समय जालोर के शासक थे कानड़देव प्रबंध, और अलाउद्दीन खिलजी के जितने भी दरबारी साहित्यकार थे फारसी भाषा के, उन सब ने इस घटना का कहीं पे भी जिक्र नहीं किया है। इस घटना का दो ही ग्रंथों में विवरण मिलता है जो मैं आपको बता रहा हूं, आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा। अलाउद्दीन खिलजी की जो पुत्री थी फिरोजा, ये जालोर के राजा कानड़दे के पुत्र वीरमदे से प्रेम करती थी और वो इतना प्रेम करती थी, आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा, जब वीरमदे से विवाह नहीं होता है, युद्ध लड़ा जाता है, तो वीरमदे का शीश काट करके कहा जाता है कि लाया जाता है, उसी शीश के साथ में फिरोजा जो है वो यमुना नदी में कूद करके जान देती है। तो फिरोजा और वीरमदेव के प्रेम प्रसंग का जो वर्णन है वो सबसे पहले मुनोत नैणसी ख्यात में मिलता है। इसके अलावा कानड़दे प्रबंध जो पद्मनाभ के द्वारा लिखा गया था उसमें भी ऐसा उल्लेख मिलता है। लेकिन आप लोगों को ध्यान रखना, कुछ ऐसी चीजें हैं जो फारसी इतिहासकारों ने या मुस्लिम इतिहासकारों ने नहीं लिखी, वो जानकारियां राजस्थान से जुड़ी हुई जो है वो हमें नैणसी ख्यात से मिलती है। ठीक है, नैणसी ख्यात के बाद में दूसरी जो इनकी रचना है वो इससे दस गुना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। दूसरी इनकी जो सबसे लोकप्रिय रचना है वो है मारवाड़ रा परगनारी विगत। मारवाड़ रा परगनारी विगत। मारवाड़ रा परगनारी विगत। विगत भी राजस्थानी साहित्य का एक प्रकार है। ख्यात, विगत, रासो, वचनिका, वेली, ये राजस्थानी साहित्य के एक प्रारूप है, प्रकार है। तो मारवाड़ रा परगनारी विगत जो है ये बहुत ऑथेंटिक ग्रंथ है। इतना ऑथेंटिक ग्रंथ है, आप लोग जानते हो, भारत सरकार, राजस्थान सरकार जो अपनी ऑथेंटिक जानकारियां जारी करती है उसको गजेटियर कहते हैं हम लोग। अंग्रेजों के द्वारा ये चलाया गया था, जिसमें क्षेत्र की पूरी ऑथेंटिक जानकारी मिलती हो, ऐसे ग्रंथ को गजेटियर कहते हैं। अब ये इतना ऑथेंटिक ग्रंथ है कि विद्वानों ने इसको राजस्थान का गजेटियर कह दिया, इसलिए ये बार-बार पूछा जाता है। तो बताओ देखिए किस ग्रंथ को राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है, तो वो ग्रंथ है मारवाड़ रा परगनारी विगत। इसे राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है, राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है। बहुत सारी जानकारियां हमें इस ग्रंथ से मिलती है, इसलिए इसको राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है। और ऑथेंटिक मिलती है, सारी प्रमाणिक जानकारियां हैं, इस वजह से इसको राजस्थान का गजेटियर कहा जाता है। और प्रमाणिक होने के कारण कोई अतिशयोक्ति, कोई फालतू की बातें नहीं है। इसमें मारवाड़ के प्रत्येक गांव की सारी जानकारियां मिलती है कि किस गांव की कितनी आबादी थी, किस गांव की कुल कितनी सीमा है, कुल कितनी जनसंख्या है, किस प्रकार की वेशभूषा थी, किस प्रकार के लोगों के रीति रिवाज थे, ये सारी जानकारियां उस जमाने की जो जो बिल्कुल एकदम सटीक और सत्य थी, वो सारी जानकारियां हमें इस ग्रंथ से मिलती है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए ये बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो राजस्थान का गजेटियर मारवाड़ रा परगनारी विगत को कहते हैं। संपूर्ण जानकारी मिलने के कारण कुछ लोग इस ग्रंथ को, बहुत सारे विद्वान जो है वो इस ग्रंथ को कहते हैं सर्व संग्रह, सारी जानकारियां मिलती है।
यानी गांव ढाणी से लेकर के राजा तक की संपूर्ण जानकारियां मिलती है कि किस प्रकार का उस समय कल्चर था, किस प्रकार की व्यवस्थाएं थी, ये सारी जानकारी इस ग्रंथ से मिलती है। इसलिए इस ग्रंथ को बहुत सारे विद्वान जो है वो राजस्थान का सर्वे संग्रह भी कहते हैं। राजस्थान के गांव का इतिहास मिलता है, गांव की कब स्थापना हुई, गांव की कुल कितनी सीमा है, कितनी जनसंख्या है, ये सारी जानकारियां इसमें मिलती है। इसलिए बहुत सारे विद्वान इसी ग्रंथ को कहते हैं गांवारी ख्यात। गांवारी ख्यात। तो एक ही ग्रंथ के आप लोगों के ये इतने नाम हो गए। राजस्थान का गजेटियर इसको कहते हैं, राजस्थान का सर्वे संग्रह इसको कहते हैं, और इसी ग्रंथ को गांवारी ख्यात भी कहा जाता है। इन नामों से ये ग्रंथ जो है वो जाना जाता है। अच्छा, एक चीज जो बहुत इंपॉर्टेंट है मैं आप लोगों को बता दूं, ये ग्रंथ जो है मारवाड़ रा परगना री विगत, इस ग्रंथ में तत्कालीन जोधपुर जो रियासत थी उसकी पूरी की पूरी जनसंख्या का वर्णन मिलता है कि उस समय इतनी जनसंख्या थी। ठीक है, हम ये मानते हैं कि ये इतना ऑथेंटिक ग्रंथ है कि इसमें जो जो जानकारियां दी गई है, किस किस प्रकार की भूमि होती थी, किस प्रकार की सिंचाई होती थी, किस प्रकार के कर होते थे, लाग बाग, सारी जानकारी इसमें मिलती है। जनसंख्या का, जनगणना का वर्णन भी इसमें मिलता है। राजस्थान में सबसे पहले जनगणना कराने वाला व्यक्ति मुनोत नैणसी था। अब आप लोग कल्पना करो कि कितना विद्वान व्यक्तित्व था मुनोत नैणसी, जिसने पहली बार जनगणना करवाने का काम करवाया। ठीक है, तो मारवाड़ में जनगणना का अग्रज कहा जाता है नैणसी को। मारवाड़ में जनगणना का अग्रज, मारवाड़ में जनगणना के अग्रज, मारवाड़ में जनगणना का अग्रज किसे कहा जाता है? तो मारवाड़ में जनगणना के अग्रज कहलाते हैं मुनोत नैणसी। मारवाड़ में जनगणना के अग्रज। वैसे भारत में व्यवस्थित रूप से जनगणना अंग्रेजों की देन है। अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो ने पहली बार जनगणना करवाई और उसके बाद में अठारह सौ इक्यासी में आप लोग जानते हो लॉर्ड रिपन ने पहली बार सुव्यवस्थित जनगणना का कार्य करवाया। उसके बाद में हम लोग देखते हैं कि प्रत्येक दस वर्षों से भारत में जनगणना का कार्य करवाया जाता है। पशु गणना प्रत्येक पांच वर्षों से होती है और जनगणना का कार्य प्रत्येक जो है वो दस वर्षों से किया जाता है। तो मारवाड़ में जनगणना के अग्रज के रूप में मुनोत नैणसी माने जाते हैं। ये ऐसे साहित्यकार थे, मैं यहाँ तक कहूँ तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी कि अगर मुनोत नैणसी कुछ समय के लिए और जीवित रहते और इनको इस प्रकार का जो इन पे आरोप लगाया गया था जिसकी वजह से ये इतने दुखी हुए, व्यथित हुए और इन्होंने आत्महत्या की। अगर ये नहीं लगाया होता तो शायद ये साहित्यकार बहुत सारे ऐसे ग्रंथ लिखता जिससे राजस्थान के इतिहास की दिशा और दशा कुछ अलग होती। बहुत सारी जानकारियां हमें राजस्थान के इतिहास से संबंधित मिलती। ठीक है, तो मुणोत नैणसी दोनों महत्वपूर्ण रचनाएं आपको ध्यान रखनी है। नैणसी ख्यात, मारवाड़ रा परगनारी विगत। कहा जाता है कि शिवाजी महाराज के विरुद्ध जब औरंगजेब ने जसवंत सिंह प्रथम जो मारवाड़ के शासक थे, तो जसवंत सिंह प्रथम को शिवाजी के विरुद्ध औरंगाबाद अभियान के लिए औरंगजेब भेजता है। उस समय जसवंत सिंह अपने साथ में मुणोत नैणसी और इनके भाई सुंदरदास, इन दोनों को लेकर के गए थे औरंगाबाद और वहां कुछ समय के लिए रहते हैं। और वहां न जाने ऐसा क्या होता है जिसकी वजह से जसवंत सिंह अपने अजीज मित्र नैणसी से नाराज हो जाता है और कह देता है कि तूने तो गबन किया है, तूने घोटाला किया है, है ना, टू जी स्पेक्ट्रम में तू पकड़ा गया है, और ये घोटाले का आरोप लगा देता है, गबन का आरोप लगा देता है मुणोत नैणसी पर जसवंत सिंह प्रथम। नैणसी बड़ा दुखी हुआ कि साहब नहीं, मैंने कोई घोटाला नहीं किया, आपने जो धनराशि दी है वो तो आपने उपहार स्वरूप दी है। तो जसवंत सिंह क्रोधित हो जाते हैं कि नहीं नहीं, तूने बहुत बड़ा घोटाला किया है। और जसवंत सिंह महाराजा जो थे जोधपुर के, वो आदेश देते हैं कि जाओ और इनको बंधक बना करके ले जाओ जोधपुर, मैं जब मारवाड़ आऊंगा तो इनको मृत्युदंड की सजा सुनाऊंगा। इन पर पहले एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाता है कि आप एक लाख रुपए का जुर्माना दे दो, नहीं तो आपको मृत्युदंड की सजा मिलेगी। इन्होंने कहा कि साहब हमने कोई गलती की नहीं है और अगर हमने जुर्माना दे दिया तो हम मारवाड़ के लोगों के प्रति जो है हमारी निष्ठा है और मारवाड़ के लोग जो हमारे प्रति निष्ठा रखते हैं वो नहीं रहेगी फिर, है ना, लोग यही सोचेंगे कि मैंने गबन किया, तो ये जुर्माना देने से मना कर देते हैं। तो इनको बंधक बना करके मारवाड़ भेजा जाता है। बीच रास्ते में ही नैणसी अपने भाई सुंदरदास को कहता है कि भाई ऐसा है, मैं तो मारवाड़ के लोगों को जाकर के अपना मुंह नहीं दिखा सकता। जो मारवाड़ के लोग हमारे ऊपर इतनी निष्ठा रखते हैं, इतना विश्वास करते हैं, उनको जब ये पता चलेगा, चाहे वो झूठा ही क्यों ना हो, कि हमने घोटाला किया है, तो वो हमें विश्वासघाती कहेंगे। और ये बीच रास्ते में ही दोनों एक दूसरे को कटार लगा करके आत्महत्या कर लेते हैं। और इस प्रकार एक ऐसा साहित्यकार जो बिल्कुल सही था, ईमानदार था और एक महान व्यक्तित्व, महान साहित्यकार था, उस पर एक विश्वासघात का आरोप लगा करके उसको आत्महत्या के लिए मजबूर कर दिया जाता है। ठीक है, अगर कुछ समय के लिए जीवित रहते तो शायद राजपूताने का इतिहास, राजस्थान का इतिहास जो और भी रोचक है, इससे भी ज्यादा रोचक हमें देखने को मिलता है। ऐसी जानकारियां हमें मुणोत नैणसी के माध्यम से मिलती है। तो ये है मुणोत नैणसी, जिनकी दो महत्वपूर्ण ख्यातें हैं और दोनों आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। इसके बाद में <clears throat> अगले जो साहित्यकार हैं ये भी एक प्रसिद्ध ख्यात साहित्यकार हैं। एक शासक की भांति आप एक तस्वीर देख रहे हो जो एक महान साहित्यकार हुए। ये भी मारवाड़ क्षेत्र के प्रसिद्ध डिंगल के महान साहित्यकार हुए हैं। जो तस्वीर आप लोग देख रहे हो यह है कवि राजा बांकीदास आसिया। बांकीदास आसिया मारवाड़ के महान साहित्यकार ये भी थे बांकीदास आसिया। ये भी प्रसिद्ध ख्यात साहित्यकार थे, प्रसिद्ध उस समय के गीतों के भी ये प्रसिद्ध लेखक हुए थे, बहुत सारी किताबें इन्होंने लिखी थी। बांकीदास आसिया के बारे में हम लोग पढ़ते हैं। मुनोत नैन्सी जो हमने पिछला पढ़ा था उसमें एक चीज और आपको ध्यान रखनी है। नैन्सी जो है इन्हें राजपुताने का अब्बुल फजल कहा जाता है, ये भी कई बार पूछा जाता है भाई, राजपुताने का अब्बुल फजल। और मुनोत नैन्सी को राजपुताने का अब्बुल फजल किसने कहा, तो आप लोगों को ध्यान रखना है। ये उपाधि दी है जयपुर के साहित्यकार मुंशी देवी प्रसाद ने। मुंशी देवी प्रसाद ने नैन्सी को राजपुताने का अबुल फजल कहने वाला जो विद्वान है वो है मुंशी देवी प्रसाद। अब ऐसा क्यों कहा जाता था मुंशी, ये आप कहा गया नैन्सी को, उसका एक कारण है। बहुत सारी समानताएं हैं अबुल फजल और मुनोत नैन्सी में। पहली समानता यह है, अबुल फजल एक महान साहित्यकार हुआ। हम लोग मुगल काल में पढ़ते हैं कि अकबर जो थे उनके दरबारी साहित्यकार थे अबुल फजल। उनके दरबारी नौ रत्नों में से भी एक थे जिन्होंने अकबर की आत्मकथा लिखी, आईन अकबरी या अकबरनामा। ये अकबर के विश्वसनीय व्यक्तियों में से एक थे, नौ रत्नों में से एक थे और अकबर के साहित्यकारों में से मुख्य थे। लेकिन अबुल फजल के जीवन में अगर हम देखें तो अबुल फजल के जीवन में भी अंतिम जो समय था वो बड़ा दर्दनाक रहा नैन्सी की भांति। जब अकबर की मृत्यु हो जाती है और अकबर की मृत्यु के बाद में जब जहांगीर शासक होता है तो जहांगीर अबुल फजल का वध करवा देता है। जहांगीर अबुल फजल से नाराज होकर के इसकी हत्या करवा देता है। तो इसका अंतिम समय जो था बड़ा दर्दनाक भी था। वैसा ही नैन्सी के साथ में हुआ। प्रारंभिक जीवन राजा के साथ में एक सलाहकार के रूप में, एक महान साहित्यकार के रूप में व्यतीत हुआ, लेकिन फिर राजा नाराज होकर के इनको आत्महत्या के लिए मजबूर कर देता है, बंधक बना देता है। इसलिए इन समानताओं के कारण मुंशी देवी प्रसाद ने मुनोत नैन्सी को राजपुताने का अबुल फजल कहा है। ठीक है, अब अगला साहित्यकार हम शुरू करते हैं। नैन्सी के बाद में अगला जो साहित्यकार हमने शुरू किया यह है बांकीदास आसिया। बांकीदास आसिया भी मारवाड़ के साहित्यकार थे, मारवाड़ के।
और मारवाड़ के जो शासक थे उस समय तत्कालीन, उनका नाम था मान सिंह राठौड़। मान सिंह राठौड़ जोधपुर के जो शासक थे मान सिंह राठौड़, जिसे इतिहास में आप लोग जानते हो सन्यासी राजा कहा जाता है, सन्यासी राजा, जो नाथ संप्रदाय का बड़ा हितैषी हुआ, नाथ संप्रदाय को मानने वाला एक अनुयायी शासक हुआ। और ये कहा जाता है कि इन्होंने नाथों का एक पंथ चलाया था, माननाथी संप्रदाय। ठीक है, जोधपुर में एक नाथ संप्रदाय का केंद्र बना हुआ है महामंदिर, जिसमें माननाथी संप्रदाय की मुख्य पीठ है। ठीक है, नाथ गुरु आयसनाथ के आशीर्वाद से ये शासक बने थे मान सिंह, है ना। आप लोगों ने सुना होगा गुरु आयसनाथ ने ये भविष्यवाणी की थी आयस देवनाथ ने कि तू जोधपुर का शासक बनेगा। ठीक है, उससे पहले इनके बड़े भाई शासक थे भीम सिंह, जिनकी अकाल मृत्यु होती है और भीम सिंह की मृत्यु के बाद में ये शासक बनते हैं। ठीक है, तो गुरु आयस देवनाथ की भविष्यवाणी से ये प्रभावित होकर के इनको अपना गुरु मान लेते हैं, गुरु आयस देवनाथ को, और नाथ संप्रदाय को पूर्ण समर्पित हो जाते हैं। ये इनकी भी राजस्थानी साहित्य में महत्वपूर्ण योगदान है। इन्होंने बहुत सारे नाथों नाथ संप्रदाय से जुड़े हुए भजन राजस्थानी साहित्य में लिखे हैं मान सिंह राठौड़ ने भी। अभी हम चर्चा करेंगे बांकीदास आसिया की, तो आप लोगों को ध्यान रखना है ये मान सिंह राठौड़ के दरबारी साहित्यकार थे, मारवाड़ के शासक थे, और मान सिंह इनकी काव्य रुचि से और इनकी लेखन विधा से इतना प्रभावित हुआ कि मारवाड़ क्षेत्र में जो साहित्यकारों को जो सबसे बड़ा सम्मान दिया जाता था, सबसे बड़ा पुरस्कार दिया जाता था, वो था लाख पसाव। ध्यान रखना, मारवाड़ क्षेत्र में चारण साहित्यकारों को जो सर्वोच्च सम्मान शासकों द्वारा रियासती काल में दिया जाता था वो था लाख पसाव। और ये लाख पसाव से सम्मानित साहित्यकार थे, मतलब उच्च कोटि के विद्वान थे। और इन्होंने बहुत सारी रचनाएं लिखी, बांकीदास आसिया ने बहुत सारे गीत लिखे, उन पे हम चर्चा करेंगे। ये <clears throat> क्योंकि मारवाड़ के लोगों की ये एक गुण होता है, मारवाड़ के लोग जो है वो बोलने में निपुण होते हैं, वाक्पटु होते हैं, चतुर होते हैं। ठीक है, तो बोलने में बड़े चतुर थे, विद्वान थे, वाक्पटु थे, तो इसलिए इनको मारवाड़ का बीरबल भी कहा जाता है। मारवाड़ का बीरबल। बीरबल जिस प्रकार हाजिर जवाबी के लिए प्रसिद्ध था अकबर के काल में, वैसे ये भी हाजिर जवाबी और वाकपटु के कारण मारवाड़ के बीरबल के नाम से जाने जाते हैं। तो बांकीदास आसिया जी की जो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं उन पे हम चर्चा करते हैं। देखो, इनकी सबसे प्रसिद्ध जो रचना है वो है इनकी ख्यात, बांकीदासरी ख्यात, बांकीदासरी ख्यात।
ज्यादातर ख्यात जो है लगभग आपको मारवाड़ है ना, या तो जोधपुर या नागौर या बीकानेर से संबंधित जो है वो ख्यात साहित्य मिलेगा आपको। इन्हीं क्षेत्रों में ख्यात की ज्यादा परंपरा होती थी, चारणों द्वारा ख्यात लेखन का कार्य किया जाता था। तो बांकीदास री ख्यात कवि बांकीदास के द्वारा लिखी गई। इस ख्यात में मारवाड़ के राठौड़ों का इतिहास मिलता है। मारवाड़ के राठौड़ों का इतिहास, मारवाड़ के राठौड़ों का जो पहला पुरुष हुआ राव सीहा, इस राव सीहा से लेकर के मान सिंह तक के शासकों का इस ग्रंथ में इतिहास मिलता है, उनकी जानकारी मिलती है, इसलिए ये महत्वपूर्ण है। और ये एकमात्र ऐसी ख्यात है, जितनी भी ख्यातें अपने राजस्थानी साहित्य में लिखी गई उनमें एकमात्र ये संलग्न ख्यात है। संलग्न ख्यात। जैसे नैणसी ख्यात में जो प्रश्न बनता है वो ये पूछा जाता है कि सबसे प्राचीनतम ख्यात कौन सी है, तो सबसे प्राचीनतम ख्यात है नैणसी ख्यात, जो डिंगल शैली में लिखी गई थी। राजस्थान की एकमात्र संलग्न ख्यात कौन सी है, तब इसका उत्तर होगा बांकीदास री ख्यात। संलग्न का मतलब इसमें क्रमबद्ध तरीके से व्यवस्थित रूप से एक एक राजा की संपूर्ण जानकारी मिलती है, है ना। ख्यातों में क्या होता है, जैसे मान लो नैणसी ख्यात है तो उसमें मुख्य मुख्य जो जोधपुर के शासक हुए, मारवाड़ के राजा हुए, तो उनकी ऐतिहासिक घटनाओं का वर्णन मिलता है, उनकी जानकारियां मिलती है। ये जो ख्यात है ना, ये एकमात्र संलग्न ख्यात है राजस्थान की, जिसमें क्रमबद्ध तरीके से क्रम से एक नंबर से लेकर के राव सिंहा से लेकर के मान सिंह राठौड़ तक जितने भी शासक हुए उनकी सारी जानकारी इस ख्यात में लिखी गई है, इसलिए इसको एकमात्र संलग्न ख्यात माना जाता है। इतिहासकार हीराचंद ओझा ने, हीराचंद ओझा, इतिहासकार हीराचंद ओझा ने जब इनकी ख्यात को पढ़ा तो पढ़ने के बाद में कहा कि वाह, ख्यात क्या है, ये तो एक इतिहास का खजाना है। तो ये चीज आप लोगों को ध्यान रखना है, किस ख्यात को हीराचंद ओझा ने इतिहास का खजाना कहा है, तो बांकीदासरी ख्यात को इतिहासकार हीराचंद ओझा ने इतिहास का खजाना कहा है, इसे इतिहास का खजाना कहा जाता है। तो यहां कुछ चीजें आप लोगों को ध्यान रखनी है। बांकीदास ख्यात में मारवाड़ के राठौड़ों का इतिहास मिलता है, ये राजस्थान की एकमात्र संलग्न ख्यात है, ठीक है। इतिहासकार हीराचंद ओझा ने इस ख्यात को इतिहास का खजाना कहा है, तो सबसे प्रसिद्ध तो इनकी ये ख्यात है। ख्यात के अलावा इनकी जो अन्य रचनाएं हैं वो कौन कौन सी है, तो दो तीन रचनाएं इनकी और हैं। इन्हीं की एक रचना है कायर बावनी, कायर बावनी। इन्हीं की एक रचना है कुकवि बत्तीसी, कुकवि बत्तीसी। ये जैसे आप लोग नाम देख रहे हो, बावनीर, बत्तीसीर, छिहत्तरीर, है ना, ये दोहों की संख्या होती है। जैसे दुरसा अठारह विरुद्ध छिहत्तरी लिखी है, है ना, तो विरुद्ध छिहत्तरी में उन्होंने राणा प्रताप की वीरता के छिहत्तर दोहों को लिखा है उन्होंने विरुद्ध छिहत्तरी में, इसलिए वो विरुद्ध छिहत्तरी हो गई। तो ये दोहों की संख्या के आधार पर ये नाम होते हैं, कायर बावनी, कुकवि बत्तीसी, है ना। तो ये कायर बावनी और कुकवि बत्तीसी जो है ये बांकीदास आसिया की अन्य रचना है। इसके अलावा इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न आता है वो ये है, इनके काल में क्योंकि अंग्रेजों का शासन था और अंग्रेजों ने सहायक संधियां शुरू की थी, मानसिंह ने जोधपुर राज्य की ओर से अंग्रेजों के साथ में अठारह सौ अठारह में सहायक संधि की, है ना। तो अंग्रेजों के विरुद्ध इन्होंने, क्योंकि अंग्रेजों से ये प्रसन्न नहीं थे, कभी थे और कभी भी ये नहीं चाहते थे कि अंग्रेज इस देश पर राज करे, शासन करे, तो अंग्रेजों के विरुद्ध इन्होंने एक गीत लिखा जो बड़ा लोकप्रिय हुआ और बहुत बार पूछा जाता है। राजस्थान के स्वतंत्रता संग्राम में भी आपके ये प्रश्न बनता है। इनका जो प्रसिद्ध गीत जो इन्होंने अंग्रेजों के विरुद्ध लिखा वो था आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर, आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर। राजस्थानी भाषा में इन्होंने लिखा था। मुलक, मुल्क जो शब्द है ना उससे राजस्थानी भाषा में मुलक कहा गया है ना। आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर, ये अंग्रेजों के विरुद्ध इन्होंने गीत लिखा था जो बड़ा लोकप्रिय गीत है। कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है, प्रसिद्ध गीत आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर जो है वो किस साहित्यकार ने लिखा? तो आयो अंग्रेज मुलक रे ऊपर जो प्रसिद्ध लोकगीत है जो अंग्रेजों के विरुद्ध लिखा गया और विशेषतः मारवाड़ के लोगों में राष्ट्रभक्ति की भावना को संचारित करने के लिए ये गीत जो है वो कवि ने लिखा था, इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। तो ये बांकीदास आसिया का साहित्यिक योगदान है। बांकीदास आसिया के बाद में अगले साहित्यकार पे हम लोग चर्चा करते हैं। ये जो तस्वीर आप देख रहे हो, देखते ही आप लोगों को पता चल गया होगा कि ये कोई राजस्थानी नहीं है, ना ही कोई हिंदुस्तानी है, है ना। सकल सूरत से अंग्रेज नजर आ रहे हैं तो ये यकीनन अंग्रेज ही है। एक ऐसे साहित्यकार जो ना तो अपने राजस्थान के थे ना हिंदुस्तान के थे, लेकिन फिर भी इनको हम राजस्थान के इतिहास के पिताजी कहते हैं, इन्हें पितामह कहते हैं, इन्हें जनक कहते हैं, जिन्हें घोड़े वाले बाबा कहते हैं। तो अब आप लोगों को समझ आ गई होगी हम किस साहित्यकार पे चर्चा करेंगे। ये जो महाशय है जो आप देख रहे हो, ये है colonel James Tod. Colonel James Tod.
राजस्थान के इतिहास में जिन्होंने चटपटी कहानियां लिखी, चटपटी कहानियां कैसे लिखी आगे हम बताएंगे। बड़ी विचित्र कहानियां इन्होंने जोड़ी है, लेकिन फिर भी देखा जाए तो व्यवस्थित रूप से, ऐतिहासिक रूप से सबसे पहले राजस्थान के इतिहास का लेखन का कार्य इन्होंने किया। ये कहीं ना कहीं इनकी सबसे बड़ी उपलब्धि है, इसीलिए हम लोग इनको राजस्थान के इतिहास का जनक कहते हैं। राजस्थान के इतिहास का जनक, इन्हें राजस्थान के इतिहास का पितामह कहते हैं। इन्हें राजस्थान के इतिहास का पिता, पापा, अपने राजस्थान के इतिहास के पापा है ये, ठीक है। अंग्रेज है, भारतीय भी नहीं है, राजस्थानी भी नहीं है, फिर भी अपने राजस्थानियों के लिए इतिहास के पापा है कर्नल जेम्स टोड। पढ़ना पड़ेगा जो भी लिखा है इन्होंने, कुछ तो इनकी उपलब्धियां रही होगी तभी इतिहासकारों ने इनको जनक और पितामह के स्वरूप में माना है, इन्हें पिता कहा है। तो इनका सामान्य परिचय थोड़ा सा ध्यान रखना है। कर्नल जेम्स टोड, इनका जन्म हुआ था यूरोप में, स्कॉटलैंड के पास में एक इनका शहर है इंग्लिस्टन। इंग्लिस्टन यह है स्कॉटलैंड। तीन देश है, आप लोगों ने देखा होगा, तीनों को संयुक्त रूप से ग्रेट ब्रिटेन हम लोग कहते हैं, स्कॉटलैंड, वेल्स और आयरलैंड, ठीक है। तो ये जो इंग्लिस्टन है, यहाँ कर्नल जेम्स टोड का जन्म हुआ। प्रारंभ में कुछ भी नहीं थे, नॉर्मली एक क्लर्क के रूप में आए थे, बाबू के रूप में आए थे। फिर इन्होंने इंजीनियरिंग का कार्य किया हिंदुस्तान में, हम लोग पढ़ते हैं इनके बारे में कि इन्होंने सिंचाई, नहरों, इन सब पे इन्होंने कार्य किया था। फिर जाकर के एक ढंग के राजा के पास में ये पहुंचते हैं। ये सबसे पहले पहुंचते हैं ग्वालियर के शासक थे दौलत राव सिंधिया। ग्वालियर के राजा थे दौलत राव सिंधिया, यहां इनके पास में आते हैं दौलत राव सिंधिया, इनके पास में आते हैं। जब ये ग्वालियर के शासक दौलतराव सिंधिया के पास में रहते हैं तो उस समय क्योंकि अंग्रेजों का शासन था, ईस्ट इंडिया कंपनी का राज था, और अंग्रेजों ने, आप लोगों ने इतिहास में पढ़ा होगा, जितने भी शासक थे उन सबको अपने अधीन करने के लिए और अंग्रेजी शासन को मजबूत करने के लिए सहायक संधि शुरुआत की थी, है ना। 1818 में आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारी रियासतों ने राजस्थान में अंग्रेजों के साथ में सहायक संधि की थी। हालांकि आप लोगों को ध्यान रखना है, अंग्रेजों से संधि करने वाली राजस्थान की पहली जो रियासत थी वो भरतपुर थी, 1803 में, जिन्होंने ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ में सबसे पहले संधि की। कई बार ये पूछा जाता है। लेकिन जो सहायक संधि हुई वो प्रायकर रियासतों में अगर देखा जाए तो 1818 में हुई थी, ठीक है। अब साहब समस्या ये थी, मेवाड़ जो हिंदुआ सूरज के नाम से लोकप्रिय है, जो दुनिया की सबसे गौरवशाली रियासत है, जो दुनिया की सबसे प्राचीनतम रियासत है, तो मेवाड़ के महाराणा इस बात के लिए कभी राजी नहीं थे कि हम अंग्रेजों से संधि करें। मेवाड़ के तत्कालीन महाराणा थे भीम सिंह। भीम सिंह ये मेवाड़ के महाराणा थे। ये भीम सिंह वही है, कृष्णा कुमारी विवाद इतिहास में आप लोगों ने पढ़ा होगा, है ना। भीम सिंह अंग्रेजों से संधि करने के लिए राजी नहीं थे, तो ईस्ट इंडिया कंपनी की समस्या हो गई कि यार मेवाड़ जो है वो संधि नहीं कर रही है, मेवाड़ संधि नहीं करेगी तो राजपूताना की अन्य रियासतों पर गलत इफेक्ट पड़ेगा, तो किसको भेजा जाए जो मेवाड़ के महाराणा को मना ले, जो मेवाड़ के शासक को किसी ना किसी तरह राजी कर ले। तब इनका नंबर आता है कर्नल जेम्स टोड का, और ये 1818 में मेवाड़ आते हैं और मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह जी से बातचीत करते हैं। बड़ी विनम्रता के साथ में ये बातचीत करते हैं, चतुर थे बोलने में, और भीम सिंह जी को समझाते हैं कि साहब कर लो आप संधि, कुछ भी नहीं है, अंग्रेज तो बस व्यापार के लिए संधि कर रहे हैं, आप तो संधि कर लो, और ये फॉर्मेलिटी एक औपचारिकता है। तो भीम सिंह जी बड़े प्रसन्न हुए कि यार तू बड़ा विनम्रता से बात करता है, है ना। तो भीम सिंह जी राजी हो जाते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि करने के लिए, और वो एक शर्त डाल देते हैं कि संधि तो मैं कर लूंगा लेकिन एक ही शर्त पर करूंगा, अगर आप खुद मेवाड़ में पॉलिटिकल एजेंट बनकर के आओ तो ही इस शर्त पर मैं संधि करता हूं। ईस्ट इंडिया कंपनी को इन्होंने कहा कि भाई वो संधि करने के लिए तो तैयार है, लेकिन उन्होंने डिमांड मेरी रखी है कि ये मुजरा करेगा तभी वो ईस्ट इंडिया कंपनी से संधि करेंगे। तो ईस्ट इंडिया कंपनी राजी हो जाती है और 1818 में इनको मेवाड़ का पॉलिटिकल एजेंट बना करके भेजा जाता है। ज्यादा समय के लिए राजस्थान में नहीं रहे थे, लगभग चार सवा चार साल तक ये राजस्थान में रहे। 1818 से लेकर के 1822-23 तक इनका कार्यकाल राजस्थान में रहा और फिर इनको एक तरह से हटाया गया था, है ना, जाने के इच्छुक नहीं थे, राजस्थानी संस्कृति से बड़े रंग गए ये, लेकिन फिर भी इनको हटाया जाता है, इसलिए इनको जाना पड़ा था। वो क्यों हुआ ऐसा आगे पढ़ेंगे हम। 1818 में मेवाड़ रियासत में सबसे पहले पॉलिटिकल एजेंट बनकर के आए, यहां रहे और यहां रहते हुए मेवाड़ रहते हुए इन्होंने किताब लिखने का कार्य शुरू कर दिया। इनके एक ही दिलचस्पी थी, इतिहास को जानने की इनकी दिलचस्पी थी कि इतिहास क्या है। और राजस्थान के इतिहास की कहानियां जब इन्होंने सुनी कि यार मेवाड़ में ऐसे सूरमा है, मेवाड़ में महाराणा प्रताप की, कुंभ की, सांगा की, बप्पा रावल की, जब इन्होंने ऐतिहासिक कहानियां सुनी तो ये बड़े प्रभावित हुए कि यार वास्तव में राजस्थान के तो पूरे इतिहास को जानने का दायित्व बनता है। मैं यहाँ चार साल पांच साल रुकूंगा पॉलिटिकल एजेंट बनकर के, तो मुझे पूरे राजस्थान का इतिहास जो वो समझना और जानना है कि यहाँ कैसे वीर हुए, और ये राजस्थान के इतिहास को जानने के लिए किताब लिखने का कार्य शुरू कर देते हैं। ठीक है, इन जो रचनाएं हैं, सबसे प्रसिद्ध जो रचना है वो है annals and antiquities of Rajasthan. Annals and antiquities of Rajasthan, ये कर्नल जेम्स टोड की सबसे महत्वपूर्ण रचना है। Annals and antiquities of Rajasthan जो है आप लोगों को ध्यान रखना है, इसके कुल दो संस्करण है। कितने संस्करण है इसके? दो संस्करण है, दो वॉल्यूम है इसके। इसका जो पहला वॉल्यूम है, क्योंकि ज्यादातर ये मेवाड़ ही रहे थे और जहां जिसका नमक खाए उसका ज्यादा लिखना पड़ता है, है ना, तो मेवाड़ रहे तो मेवाड़ के इतिहास में इन्होंने बड़ी वीरताएं सुनी, बड़ी गाथाएं सुनी, तो इसकी जो पहली वॉल्यूम है, पहला संस्करण, उसमें तो उसने पूरे मेवाड़ का ही इतिहास लिख दिया। और दूसरा जो वॉल्यूम है उसमें अन्य रियासतों का, तो इसकी फर्स्ट वॉल्यूम जो है वो मेवाड़ से संबंधित है, उसमें मेवाड़ का इतिहास लिखा गया है। और इसकी जो सेकंड वॉल्यूम लिखी गई थी इसमें दूसरे संस्करण में अन्य क्षेत्र का विवरण मिलता है। राजस्थान की अन्य जो रियासतें हैं, जोधपुर, जैसलमेर, है ना, हाड़ौती क्षेत्र, इन सब का इतिहास इन्होंने दूसरे सेकंड वॉल्यूम में इन्होंने लिखा है। ये जो annals and antiquities of Rajasthan लिखी गई थी, आप लोगों को ध्यान रखना है, इसका प्रकाशन हुआ था सन अठारह सौ उनतीस में। Annals and antiquities of Rajasthan जो पुस्तक लिखी गई थी, इसका जो प्रकाशन किया गया था इंग्लैंड से वो अठारह सौ उनतीस में किया गया था। और इसकी जो सेकंड वॉल्यूम लिखी गई थी, इस सेकंड वॉल्यूम का संस्करण हुआ इसके तीन साल बाद में। ठीक है, याद रखने के लिए थोड़ी सी आपको ध्यान रखनी है, जो पहला संस्करण हुआ उसके तीन साल बाद में सेकंड वॉल्यूम का इन्होंने संस्करण किया, लॉन्च की। तो तीन साल बाद में मतलब कितनी हो गई, तीस, इकतीस और बत्तीस। सन अठारह सौ बत्तीस में इसके सेकंड संस्करण का, दूसरे संस्करण का इन्होंने जो है वो विमोचन किया था, प्रकाशित की थी। ठीक है, इसी किताब का जो दूसरा नाम है वो आपको ध्यान रखना है, annals and antiquities of Rajasthan को ही कहा जाता है central and western Rajput state of India. इसी <clears throat> पुस्तक का अन्य जो नाम है वो है central and western Rajput state of India. पहले संस्करण का प्रकाशन अठारह सौ उनतीस में हुआ, दूसरे संस्करण का प्रकाशन अठारह सौ बत्तीस में हुआ। अठारह सौ बत्तीस के बाद में तीन साल और जोड़ू, कितने हुए, अठारह सौ पैंतीस में ये जो तारीख है, इस दिन 1835 में कर्नल जेम्स टोड की मृत्यु हो गई, इनका देहांत हो गया। ठीक है, 1829 में पहला संस्करण, 1832 में इसी का दूसरा संस्करण, और इसके तीन साल बाद में 1835 में इनका देहांत, है ना। कितना अच्छा होता अगर कुछ समय के लिए और जीवित होते तो एक किताब और निकालते तीन साल बाद में। निकली दूसरी पुस्तक भी इनकी निकाली गई थी, लेकिन इनकी मृत्यु के बाद में। और वो जो दूसरी पुस्तक निकाली गई वो तीन साल बाद में नहीं है, वो अब क्या आपको ध्यान रखना है, चार साल बाद में निकाली गई थी, यानी अठारह सौ उनचालीस में कर्नल जेम्स टोड की दूसरी पुस्तक जो है उसका प्रकाशन हुआ था। और इनकी दूसरी जो पुस्तक है वो है पश्चिमी भारत की यात्रा, ट्रेवल्स ऑफ वेस्टर्न इंडिया, पश्चिमी भारत की यात्रा, ये कर्नल जेम्स टोड की दूसरी रचना। ठीक है, पहली पुस्तक annals and antiquities of Rajasthan है, दो वॉल्यूम है इसके। पहले वॉल्यूम में मेवाड़ का इतिहास है और दूसरे वॉल्यूम में संपूर्ण राजपूताने की रियासतों का उल्लेख मिलता है। ठीक है, इसी किताब का दूसरा नाम है central and western Rajput state of India. 1835 में इनकी मृत्यु हुई और इनकी मृत्यु के चार साल बाद में इनकी दूसरी पुस्तक का प्रकाशन किया जाता है। और दूसरी जो पुस्तक है वो है पश्चिमी भारत की यात्रा, ट्रेवल्स ऑफ वेस्टर्न इंडिया। ठीक है, ये दो रचनाएं हैं कर्नल जेम्स टोड की। अब इन्होंने जो इतिहास अपने राजस्थान का लिखा, कर्नल जेम्स टोड ने जो राजस्थान का इतिहास लिखा, तो जब ये मेवाड़ आए तो मेवाड़ आने के बाद में सबसे पहले जो मेवाड़ क्षेत्र में मांडलगढ़ है, जो वर्तमान में भीलवाड़ा में है, यहाँ एक व्यक्ति से मिलते हैं ये, और उसी व्यक्ति को अपना गुरु मान लेते हैं। एक जैनी व्यक्ति थे जिनका नाम था यति ज्ञानचंद। यति ज्ञानचंद। कर्नल जेम्स टोड जो थे, इनके गुरु का नाम था यति ज्ञानचंद। गुरु यति ज्ञानचंद। और ये यति ज्ञानचंद जो थे ये मांडलगढ़ के थे। अब साहब कर्नल जेम्स टोड, क्योंकि राजस्थान में जो इतिहास के स्रोत थे, चाहे वो शिलालेख हो, चाहे ताम्रपत्र लेख हो, चाहे भोजपत्र हो या कोई अन्य अभिलेख हो, है ना, जो भी लिखे गए वो संस्कृत भाषा में थे। उस समय प्राचीन कालीन जो भाषाएं थी उनमें थे, संस्कृत में थे ज्यादातर। तो कर्नल टोड को संस्कृत कहाँ आती थी? उनको तो अंग्रेजी आती थी, अंग्रेजी आती थी, अंग्रेजी पीते थे, ये दारू के बड़े शौकीन थे, शराब के बड़े शौकीन थे, है ना। तो ये अपने पास में यति ज्ञानचंद को रखते हैं, इनको अपना गुरु मानते हैं, ये अपने साथ में इनको हमेशा रखते थे। जहां जहां ये जाते हैं, कोई भी शिलालेख इनको मिलता है, कोई भी पुस्तक को ये पढ़ते हैं, तो यति ज्ञानचंद जी को पूछते कि गुरु जी इस पे क्या लिखा हुआ है।
है ना। और ये फिर इनको ट्रांसलेट करके हिंदी या अंग्रेजी में बताते कि भाई ये जो पुस्तक है इसमें इस राजा की ये जानकारी मिलती है। फिर वो अपनी पुस्तक का उसमें पुस्तक में वो सारी चीजें कर्नल टोड जो है वो लिखते थे। अब समस्या ये थी, यति ज्ञानचंद्र जो थे, इनके जो गुरु थे, इन्होंने बहुत सारी गलतियां इनके इतिहास में बता दी। यही कारण है कि कर्नल जेम्स टोड के इतिहास की अगर हम बात करें तो राजस्थान में सबसे ज्यादा त्रुटिपूर्ण इतिहास अगर किसने लिखा है तो वो कर्नल टोड है। फिर भी हम लोग अपने इतिहास के पापा कह करके बोलते हैं इनको। सबसे ज्यादा त्रुटिपूर्ण, सबसे ज्यादा गलतियां, ऐसी ऐसी गलतियां इन्होंने लिख दी। शाम के समय इतिहास लिखने के लिए बैठते थे और रजवाड़ी शराब जो थी ना उसके बड़े शौकीन थे ये। ये तीन चार साल जब राजस्थान रहे तो राजपूतों के इतने हितैषी हो गए, ये राजपूतों के कल्चर में रहते थे, है ना, राजपूतों जैसी स्टाइल में रहते थे, उन्हीं की तरह कपड़े पहनते थे, है ना, उनके गुणगान करते थे। अब आप लोग कल्पना नहीं कर सकते हो, इन्होंने जो पहली पुस्तक लिखी है annals and antiquities of Rajasthan, उस किताब की पहली लाइन में ही इन्होंने ऐसा लिख दिया जिसको पढ़ने के बाद में यूरोप के लोगों ने कहा कि यार ये हमारा हितैषी है कि राजपूतों का हितैषी, राजस्थान के लोगों का हितैषी है। यूरोप का सबसे प्रसिद्ध, सबसे जो महान योद्धा हुआ लियोनाइडिस, इन्होंने अपनी किताब में लिखा कि राजस्थान के हर घर में लियोनाइडिस जैसा योद्धा पैदा हुआ है। और यूरोप की जो सबसे ऐतिहासिक लड़ाई आपने पढ़ी होगी थर्मोपोली, जिसमें मात्र 300 जवानों के साथ में लियोनाइडिस जो है वो बड़ी वीरता के साथ में अपने देश के लिए युद्ध करता है। तो इन्होंने अपनी पुस्तक में पहली पंक्ति ये लिखी है कि राजस्थान के घर घर में, एक एक घर में लियोनाइडिस जैसा योद्धा पैदा हुआ है और इनके हर गांव में थर्मोपोली जैसी रणभूमि है। इस प्रकार का वीरता का क्षेत्र है राजस्थान। इतना हितैषी था, इतना प्रभावित हुआ ये राजस्थान की संस्कृति का। शेखावाटी में एक ठिकाना है महनसर, वहां की शराब के बड़े शौकीन थे। शाम के समय बैठ करके दारू पीते थे और दारू पीते टाइम इतिहास लिखते थे। अब शराबी आदमी अगर इतिहास लिखेगा तो त्रुटि होना तो नेचुरली है, स्वाभाविक ही है। वो कुछ तो गुस्से में ही लिख देता है, कुछ बातें अपनी तरफ से जोड़ करके। ऐसी चटपटी बातें इन्होंने लिखी कि आप लोगों को यकीन नहीं होगा कि यार ये कर्नल टोड भी हो सकता है क्या। पर शराब पी करके इतिहास लिखने का काम ये करते थे, शराबी थे। मैनसर जो थी, मैनसर की जो शराब आती है उसके बड़े शौकीन थे। जो आजकल रजवाड़ी शराब के नाम से जो भारतीय रेलगाड़ी है पैलेस ऑन व्हील्स, उसमें जो परोसी जाती है अंग्रेजों को, उस शराब के बड़े शौकीन थे। शराबी थे, राजस्थानी संस्कृति से बड़े प्रभावित हुए। इनकी अगर कुछ इतिहास की घटनाओं की अगर हम बात करें तो बड़ी विचित्र लगती है, हंसी आती है कुछ चीजों पर। जैसे आप लोगों ने देखा होगा, इन्होंने अपनी किताब में लिखा है annals and antiquities of Rajasthan में, जो मेवाड़ का इतिहास इन्होंने लिखा है, तो मेवाड़ के इतिहास में जो मेवाड़ का सबसे प्रसिद्ध युद्ध लड़ा गया, जो राजस्थान का भी सबसे प्रसिद्ध युद्ध है हल्दी घाटी का युद्ध, इस हल्दी घाटी के युद्ध के बारे में कर्नल टोड कहते हैं कि जो हल्दी घाटी का युद्ध हुआ था उससे पहले जो आमेर के नरेश आए मानसिंह कच्छावा, जो महाराणा प्रताप को समझाने के लिए आते हैं तो कर्नल टोड जो है वो उनकी वार्तालाप पर बड़ी चटपटी बातें लिखते हैं कि मान सिंह और जब महाराणा प्रताप की मुलाकात होती है तो साहब महाराणा प्रताप जो है वो मान सिंह का अनादर कर देता है। यहाँ तक कि महाराणा प्रताप खुद मान सिंह के साथ में भोजन करने के लिए नहीं जाता है और जब मान सिंह वहां से भोजन करके उठ जाता है तो उस जमीन को खुदवाया जाता है और उस रेत को बाहर फिंकवा दिया जाता है मेवाड़ की धरती से कि ये कच्छाओं की बैठी हुई जमीन है, रेत है, है ना। ऐसे कच्छाओं के साथ में जिन्होंने मुगलों के साथ में इन्होंने विवाह किए, है ना, अंग्रेजों से इन्होंने संधियां की, मुगलों के साथ में संधियां की, ऐसे जयपुर के शासकों की ये जमीन है, इसलिए उन्होंने उस जमीन को भी खुदवा करके बाहर फिंकवा दिया और अपने बेटे अमर सिंह को भोजन करने के लिए भेजा। और इन्होंने लिखा कि अमर सिंह को जब मान सिंह ने पूछा कि महाराणा क्यों नहीं आए, प्रताप क्यों नहीं आए, उनको आना था, मैं भी एक राजा हूं और मेरे साथ भोजन करने का हक उनका ही बनता है, तो ये लिखते हैं कि अमर सिंह बड़ा निर्भीक होकर के जवाब देता है कि वो मेवाड़ के महाराणा है और वो ऐसे लोगों के साथ में भोजन नहीं करते जिनके शरीर से गुलामी की बदबू आती हो, जिन्होंने अपनी बेटियां, जिन्होंने अपनी बहनों का विवाह मुगलों के साथ में करवाया। इस प्रकार का चटपटा इन्होंने इतिहास जो लिखा है। इन्होंने ही लिखा है हल्दी घाटी के युद्ध में जो <clears throat> Maharana Pratap के भाई थे शक्ति सिंह, शक्ति सिंह, ये शक्ति सिंह मुगलों की तरफ से युद्ध करते हैं, अकबर की तरफ से हल्दी घाटी के युद्ध में युद्ध करते हैं शक्ति सिंह, जबकि ऐसा कुछ है ही नहीं। वास्तविकता अगर देखी जाए तो शक्ति सिंह मुगलों के दरबार में जरूर गए थे, लेकिन ये शक्ति सिंह मुगलों के दरबार में गए थे उदय सिंह के काल में। इनके पिता से, जो शक्ति सिंह के पिता थे उदय सिंह, इनसे ये नाराज होकर के अकबर की शरण में गए थे। और एक दिन जब अकबर दरबार लगा करके बैठा हुआ था तो मेवाड़ के राजकुमार शक्ति सिंह से वो पूछता है कि शक्ति सिंह तू बता, अगर मैं तेरे पिताजी पर मेवाड़ पर अगर आक्रमण कर दूं तो तू क्या करेगा? तो शक्ति सिंह रातों रात वहां से मेवाड़ आ जाते हैं और अपने पिता श्री उदय सिंह को कह देते हैं कि अकबर मेवाड़ पर आक्रमण करेगा। और इसी वजह से उदय सिंह को मेवाड़ छोड़ने का समय मिल गया, वो गिरवा की पहाड़ियों में चले गए। और आप लोगों ने देखा होगा पंद्रह सौ अड़सठ में फिर मेवाड़ पर आक्रमण होता है, साका लड़ा होता है मेवाड़ का। तो शक्ति सिंह गया जरूर था अकबर के पास में, उदय सिंह के काल में गया और पंद्रह सौ अड़सठ में, पंद्रह सौ सड़सठ अड़सठ में ये वापस मेवाड़ आ जाते हैं। हल्दी घाटी युद्ध में इनका कोई वृतांत ही नहीं था, हल्दी घाटी युद्ध में इनकी कोई भूमिका ही नहीं थी, लेकिन इन्होंने लिखा कि साहब शक्ति सिंह जो है वो अकबर से, अकबर के साथ रहता है और महाराणा प्रताप के विरुद्ध युद्ध करता है। फिर ऐसा दृश्य आता है कि महाराणा प्रताप जब युद्ध करता करता आगे मुगलों से घिर जाते हैं और उनका जो प्रसिद्ध, उनका जो स्वामी भक्त चेटक था वो जब वीरगति को प्राप्त हो जाता है तो शक्ति सिंह अपना घोड़ा जिसका नाम था हुंकार, ये हुंकार जो घोड़ा है ये महाराणा को भेंट करते हैं। और फिर वापस जब ये मुगलों के शिविर में आते हैं तो अकबर का पुत्र जो जहांगीर था ये शक्ति सिंह को देख करके पूछता है कि भाई तेरा घोड़ा कहाँ है? तो ये मुस्कुरा करके जवाब देता है कि साहब बड़े भैया थे और उनका घोड़ा जो वो वीरगति को प्राप्त हो गया तो मैंने अपने बड़े भैया को भेंट कर दिया। जबकि वास्तविकता ऐसी है कि हल्दी घाटी के युद्ध में जहांगीर की आयु जो थी वो मात्र छह वर्ष की थी। अब छह वर्ष का बच्चा कोई ऐसी वार्तालाप कर सकता है क्या? ये तभी कर सकता है जब कर्नल जेम्स टोड शाम को इतिहास लिखे, है ना। ऐसे ऐसी बातें नहीं हो सकती है। तो ये इस प्रकार का वृतांत जो है वो चटपटी बातें जो है वो कर्नल जेम्स टोड ने की। कुछ भी हो लेकिन इनकी उपलब्धि यही है। राजस्थानी संस्कृति से बड़ा लगाव था। जब ये गए 1822 में, 1823 में, तो जाते वक्त बहुत सारे अभिलेख, शिलालेख, बहुत सारे ग्रंथ जो है वो अपने साथ में लेकर के यूरोप जाते हैं। आप लोगों ने सुना होगा एक शिलालेख है मानमोरी का शिलालेख, मानमोरी शिलालेख। मानमोरी मौर्य वंश का एक शासक था। चित्तौड़ के किले में हम लोग पढ़ते हैं चित्तौड़ के किले के बारे में, तो आप पढ़ा होगा आप लोगों ने कि चित्तौड़ के किले का निर्माण जो था वो मौर्य वंश के राजा चित्रांगद मौर्य ने कराया था प्रारंभ में। और फिर एक राजा हुआ मान मौर्य, इसी मान मौर्य को हटा करके बप्पा रावल जो वो चित्तौड़ पर अधिकार करते हैं। तो मान मौर्य जो शिलालेख है ये कर्नल जेम्स टोड अपने साथ लेकर के जाते हैं। और बीच रास्ते में जब जहाज में ओवरलोडिंग हो जाता है तो जहाज चलाने वाला कहता है कि साहब ये इतना क्या भर कर ले आए आप, जहाज डूब रही है, या तो इनको रख लो या आप खुद जीवित रह जाओ। तो ये बीच समुद्र में इस शिलालेख को फेंक करके चला जाता है। राजस्थान के इतिहास को कुछ क्षति भी हुई, हालांकि इसने अपनी पुस्तक में ये सारी चीजें लिख दी है ना, उस शिलालेख में क्या था, लेकिन ये इस प्रकार का घटनाक्रम भी होता है। तो अपने राजस्थान के चटपटे इतिहासकार कर्नल जेम्स टोड, राजस्थान के इतिहास के जनक, इनकी रचनाएं आप लोगों को ध्यान रखनी है। अच्छा एक चीज और, जब ये मेवाड़ में रहते थे तो मेवाड़ में किताब लिखने का काम करते थे। Annals and antiquities of Rajasthan में ये लिखते थे, जहां जहां जाते थे घोड़े वाले बाबा के रूप में लोकप्रिय हुए, घोड़ा लेकर के हर जगह का इतिहास पूछते थे ये। तो जहां जहां ये जाते थे तो उनका घटनाओं का विवरण जो वो अपनी किताब में लिखते थे। किताब लिखते थे लेकिन किसी को दिखाते नहीं थे। मेवाड़ के महाराणा भीम सिंह ने पूछा कि यार आप बताओ तो सही, ऐसा क्या लिख रहे हो इसमें? बोला नहीं बताऊंगा नहीं, ये जब प्रकाशित हो जाएगी तो उसके बाद में देख लेना। अब इन्होंने बताया क्यों नहीं, इसका भी एक कारण है। कारण ये है कि इन्होंने अपनी किताब जो लिखी थी annals and antiquities of Rajasthan, इस annals and antiquities of Rajasthan में लिखा है कि जो राजपूत है राजस्थान के जो रियासतों के शासक थे, राजवंश थे राजपूत, इनकी उत्पत्ति विदेशों से हुई है। इनको विदेशी उत्पत्ति के रूप में माना है इन्होंने। राजपूतों की उत्पत्ति के बारे में आप लोग अलग अलग मत मानते हो, है ना। किसी ने इनको अग्निकुंडीय कहा है, किसी ने सूर्यवंशी कहा है, किसी ने चंद्रवंशी कहा है, किसी ने आर्यों की संतान कहा है, किसी ने ब्राह्मणों की संतान कहा है, किसी ने मिश्रित उत्पत्ति का सिद्धांत दिया है। और ये कहीं ना कहीं हर एग्जाम में पूछा भी जाता है कि किस मत में किस इतिहासकार की मान्यता है। तो कर्नल टोड की मान्यता ये थी कि राजपूत जो थे ये सब के सब विदेशी उत्पत्ति है। इन्होंने लिखा कि राजपूत जो है वो शक और सीथियन, जो विदेशी जातियां हैं, शक और सीथियन, इन दोनों विदेशी जातियों से ही राजपूतों की उत्पत्ति हुई है। अब साहब मेवाड़ में बैठ करके इतिहास लिखे और मेवाड़ के राजाओं को वो किताब में दिखाए कि साहब मैंने ऐसा लिखा है कि आप लोग जो है वो विदेशी उत्पत्ति से हो, तो कर्नल जो टोड है उसका माथा सिर से अलग ना हो जाए मेवाड़ के शासक के सामने ऐसा कहे, इसलिए इन्होंने अपनी पुस्तक किसी को दिखाया नहीं। ठीक है, एक सबसे बड़ा योगदान इन्होंने जो अपने राजस्थान प्रांत है, इस राजस्थान शब्द का प्रयोग किया, अपने प्रांत का नाम राजस्थान इन, इन्होंने दिया। इन्होंने तीन नाम रखे अपने प्रांत के, राजस्थान, रायथान और रजवाड़ा। राजस्थान, रायथान और रजवाड़ा, ये तीन नाम हम लोगों को ऑप्शन में दिए कि आप इन तीनों में से कोई एक नाम रख लो भाई राजस्थान के वासियों, और हमें जो पसंद आया वो था राजस्थान। देश आजाद हुआ, भारतीय संविधान लिखा गया, तो उस समय इस नाम को कानूनी मान्यता दी गई। आजकल वर्तमान में भी हम लोग इसको राजस्थान कहकर के संबोधित कहते करते हैं। इससे पहले राजपूताना कहा गया। विलियम फ्रैंकलिन के अनुसार उसके मित्र जॉर्ज थॉमस, उसने सबसे पहले राजपूताना शब्द जो है उसका प्रयोग किया था। ठीक है, और राजस्थान शब्द का प्रयोग जो है वो कर्नल जेम्स टोड ने किया। ये अपने राजस्थान के इतिहास के जनक है। अगले साहित्यकार पे चर्चा करते हैं। कर्नल जेम्स टोड के बाद में अगले जो विद्वान है वो काफी महत्वपूर्ण है। आप लोगों ने ये जो तस्वीर देखी है, इस तस्वीर में एक तरफ देख रहे हो कि महाराणा प्रताप बैठे हुए हैं और महाराणा प्रताप के पास में एक पंडित, एक विद्वान, महान साहित्यकार, एक प्रसिद्ध सर्वगुण संपन्न व्यक्तित्व जो है वो हाथ जोड़े हुए बैठा हुआ है। ये महाराणा प्रताप के आश्रित विद्वान है जिन पे हम चर्चा करेंगे, और ये है चक्रपाणि मिश्र। चक्रपाणि मिश्र। अभी जो एचएम का एग्जाम हुआ था उसमें यह प्रश्न आया था, इनकी एक रचना पूछी गई थी चक्रपाणि मिश्र की, तो उन पे हम पढ़ेंगे। चक्रपाणि मिश्र किनके आश्रित विद्वान थे, किनके दरबारी साहित्यकार थे, तो आप लोगों को ध्यान रखना है राणा प्रताप के दरबारी साहित्यकार थे ये, राणा प्रताप के दरबारी साहित्यकार।
मेवाड़ के जो महाराणा प्रताप थे, इनके दरबारी साहित्यकार थे चक्रपाणि मिश्र, ब्राह्मण थे। और इनकी दो तीन रचनाएं जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो बार बार पूछी जाती है एग्जाम में। सबसे प्रसिद्ध जो इनकी रचना है जो एग्जाम में पूछी गई थी इस बार, वो है मूर्तमाला। मुहूर्तमाला। चक्रपाणि मिश्र की जो सबसे लोकप्रिय रचना है, सबसे प्रसिद्ध जो रचना है, वो है मुहूर्तमाला। इसके अलावा इनकी जो दूसरी रचना है वो है विश्व वल्लभ। विश्व वल्लभ, ये दोनों नाम इंपॉर्टेंट हैं। चक्रपाणि मिश्र की दो महत्वपूर्ण रचनाएं हैं, एक तो मुहूर्तमाला है और दूसरी इनकी रचना है विश्ववल्लभ। इसके अलावा इनकी तीसरी जो रचना है उसका नाम है व्यवहार आदर्श। व्यवहार आदर्श, व्यवहार आदर्श, दो नाम इंपॉर्टेंट है, एक तो मुहूर्तमाला आप लोगों को ध्यान रखना है और दूसरा जो है वो विश्ववल्लभ है। तो चक्रपाणि मिश्र राणा प्रताप के आश्रित विद्वान थे। राणा प्रताप के दरबारी विद्वानों में जो दूसरा प्रसिद्ध विद्वान था, जिनका नाम भी महत्वपूर्ण है, जिनके नाम को भी एग्जाम में पूछा जाता है, चक्रपाणि मिश्र के बाद में महाराणा प्रताप के दरबारी विद्वानों में अगला जो इंपॉर्टेंट नाम है वो है आपके माला सांदू। माला सांदू, ये माला सांदू भी राणा प्रताप के आश्रित विद्वान थे। इनकी जो प्रसिद्ध रचना है वो है महाराणा प्रताप रा झूलना। महाराणा प्रताप रा झूलना। झूलना rajasthani sahitya का एक प्रकार है। किसी की वीरता या किसी शासक से संबंधित या किसी व्यक्ति विशेष से संबंधित जो गीत लिखे जाते हैं, ये एक साहित्य का प्रकार है झूलना। तो महाराणा प्रताप से संबंधित महाराणा प्रताप रा झूलना जो है वो किनके द्वारा लिखा गया था? ये लिखा गया था माला सांदू के द्वारा। ठीक है, धन्यवाद।